बचपन में जब गलती से हमारे अनएम्प्लॉयड फादर साहब घर से बाहर निकलते थे, तब जाके टीवी का रिमोट मिलता था मेरी दीदी को, जिसने मुझे बहुत मार पीट के एक शो दिखाया था, जिसकी वजह से A I almost became a faggot, B मेरा टीवी और लड़कियों दोनों से विश्वास उठ गया। उस शो का नाम था Kesi Ye Yaariyan. Kesi Ye Yaariyan देखते हुए मैं हमेशा अपनी दीदी की तरफ मुड़ के बोलता था, दीदी तू बेवकूफ़ है क्या? और मन ही मन बोलता था, मुझे ये शो देखते हुए मज़ा किस बात पे आ रहा है। सी Kesi Ye Yaariyan एक बहुत ही यूथ सेंट्रिक शो है जिसमें है एक बैंड, दारू, drugs, toxic male lead, damsel in distress female lead and a lot of side character who either die or become irrelevant enough in the long run of the show. See Kesi Ye Yaariyan का एक बेस प्रेमिस है कि एक मेल लीड कैरेक्टर है मानिक मल्होत्रा, जो कि रिच है, अपने बैंड में मेन सिंगर है, वो दारू पीता है और उसको गुस्सा आता है, और जब उसको गुस्सा आता है तो वो गिटार तोड़ता है और अपने बाप को गाली देता है। और वही जो फीमेल लीड है नंदिनी, वो गरीब है, वो मानिक से बुली होती है, वो मानिक के दोस्तों से बुली होती है, वो अपने क्लास के लोगों से बुली होती है। और यहाँ तक कि जब मैं और मेरी दीदी ये शो देखते हैं तब हम दोनों भी उसको थ्रू द टीवी बुली करते हैं। तो फिर जैसा कि सेंस बनाता है, उन दोनों का एक टॉक्सिक ऑन ऑफ रिलेशनशिप होता रहता है और ये सब चलता है चार सीज़न तक। मैं बहुत गर्व कहता हूँ ये बताने में कि मेरी दीदी में फाइनली अकल आ गई कि उसने सीज़न फोर नहीं देखा, और ऑफ कोर्स बाय एक्सटेंशन मैंने भी सीज़न फोर नहीं देखा। सी कहने को तो मैं इस शो की बुराई कर सकता हूँ on genuine plot points, but ये शो एक्चुअली मेरे ख्याल से मेरा फर्स्ट गिल्टी प्लेजर था। So I think I would put it at tier B. Now the next show is Boys Over Flowers. Now here is the interesting thing, if you don't know, Boys Over Flower एक कोरियन शो है जिसका रीमेक इंडिया में बना, और जब इसका रीमेक इंडिया में बना तब उस रीमेक का नाम दिया गया। और जब मैंने और मेरी दीदी ने सोचा कि चलो हम ओरिजिनल देखते हैं, तब हम दोनों ने बोला कि Kesi Ye Yaariyan इतना घटिया शो है in comparison to Boys Over Flowers. See Kesi Ye Yaariyan को वैसे रीमेक तो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि प्लॉट पॉइंट्स बिल्कुल फॉलो नहीं होते, बहुत ही बेसिक प्रेमिस फॉलो होता है उसका। बट I think Kesi Ye Yaariyan को वही करना चाहिए था जो बेस्ट ऑफ लक निकी गुड लक चार्ली से करता है। लिटरली सारी लाइंस कॉपी करके हिंदी में पेस्ट मार देनी चाहिए थी उनको। I mean seriously, Boys Over Flowers को देखने के बाद मैं ऑफिशियली Kesi Ye Yaariyan को टीयर बी से टीयर सी में डिमोट करना चाहूँगा। See Boys Over Flower is such a fun show. Boys Over Flowers में जो फीमेल कैरेक्टर है उसमें actually first of all personality है, दूसरी बात, वो बुली नहीं होती और ख़ुद में भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है। और यहाँ पे एक्चुअली चार मेल सपोर्टिंग कैरेक्टर है। एक्चुअली मुझे लगता है जब मैंने अपनी दीदी के साथ ये शो देखा, तब मुझे लगता है उसे एक अवेकनिंग हुई, जब उसको पहली बार पता चला कि ऐसे शो भी बनते हैं जहाँ पे लड़कियाँ खुद चार हैंडसम लड़कों में से एक चूज़ कर रही हो। वो टेक्निकली मेरा और उसका दोनों का फर्स्ट रिवर्स हैरम शो था। See, Boys Over Flowers does an exceptional job at portraying the drama between the characters, and moreover, they have such funny elements. Like literally उसमें एक बहुत ही फनी सीन है जहाँ पे जो मेल कैरेक्टर होता है वो बेसिकली बहुत ही अमीर होता है, तो फिर जब वो फीमेल लीड के घर पे जाता है जो कि ऑब्वियसली बहुत गरीब है, तो फिर वो उसको लिटरली मैगी खिलाते हैं और उसको मैगी इतना पसंद आता है कि वो कच्ची मैगी घर पे जाके खाता है। And in hindsight I think I am not explaining the scene very well, but वो सीन इतना फनी था कि मेरी मदर तक भी हंसते हंसते पागल हो गई। और I think वो इतना इन्फ्लुएंशियल और आइकॉनिक शो है, तो फिर मैं इसको एस में ही डालना चाहूँगा। And the next show is Noddy. See, I am gonna be honest, Noddy मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है, बट ये इस वीडियो में इसलिए है क्योंकि Nody से मेरी एक पर्सनल स्टोरी जुड़ी हुई है। सी, बचपन में जब स्कूल ख़त्म होता था तो फिर जिन बच्चों के पेरेंट्स वर्किंग है या फिर सिंगल पेरेंट्स है, वो अपने बच्चों को स्कूल के बाहर घर पे नहीं बल्कि क्रेच में छोड़ते थे। और जब पेरेंट्स की छुट्टी हो जाती थी छः साढ़े छः बजे, तो फिर वो क्रेच से ही बच्चों को पिकअप कर लेते थे घर लाने के लिए। और मैं भी काफ़ी सालों तक क्रेच में जाता था और उस क्रेच में मेरा निकनेम Nody था, जो कि I don't know exactly क्यों पड़ा था, पर एक दिन क्रेच वाली आंटी ने बस मुझे बोला था कि Nody, और सबको, यहाँ तक कि मेरे पेरेंट्स को भी लगा कि वो नेम मेरे को फिट करता है, तो फिर मेरा निकनेम काफ़ी टाइम के लिए Nody था। और जब भी मैं स्कूल से क्रेच पहुँचता था तब एज अ बेट क्रेच वाली आंटी Nody का ये थीम सॉन्ग चलाती थी। And since it was my theme song for many years, and let's be honest, all these shows are being ranked mostly on the basis of nostalgia only, so I'll put it at low S. Next is something that everybody knows, Shinchan. I love Shinchan. In fact, मैंने Shinchan adulthood तक देखा है और मुझे इतना पसंद आया कि मैंने उसके ओरिजिनल जापानीज एपिसोड्स देखे हैं, वो जो कि इंडिया में रिलीज भी नहीं हुए हैं। And I don't really think I need to explain why it's going on the S, but I have to say Shinchan ने एक जनरेशन के इंडियन बच्चों को रिटार्डेड तो बना ही दिया है। लाइक भाइयों बहनों, मैं सच कह रहा हूँ, जब मैंने अपने छोटे सात साल के कज़न को
अरे अब मेरी इतनी भी तारीफ मत करो, मैं इतना भी कुछ खास नहीं।
कहते हुए सुना, तब मेरा मन करा कि मैं उसकी पीठ पे मुक्का मारूं, जो कि मैंने मारा। पर तब भी वो बच्चा सात साल की उम्र से लेके चौदह साल की उम्र तक बस यही
अब इतना भी कुछ खास नहीं मॉम।
रिपीट करता चला गया। वो लिटरली उसका तकिया कलाम बन गया था। In fact after watching the original Japanese episodes, मेरे को इस बात की बहुत खुशी होती है कि इंडिया ने सारे एपिसोड Shinchan के हिंदी में डब करके रिलीज़ नहीं करे, क्योंकि अगर वो सारे एपिसोड कर देते रिलीज़ तो फिर शायद जनरेशन पूरी ही रिटार्डेड हो जाती। And the next show is Doremon.
In case of Doremon, I would only like to say the movies are better. Like the show itself is a bit annoying. In fact, I haven't met any credible person who has said Doremon is their favorite cartoon. Like literally all of them are a bit autistic. So yeah, Doremon goes in B. And like I said, if it was the movies, it would be higher on the list for sure. The movies were really amazing. और इसी के साथ हम आते हैं इस शो पे।
You are my everything. 별처럼 쏟아지는 운명의.
You know, I'm actually really contemplating whether I should title this video Shows That My Sister Forced Me to Watch. But सच में यही होता है जब तुम्हारी एक बड़ी नल्ली दीदी हो। जो मेरे चाइल्डहुड शोज़ हैं वो उसके भी चाइल्डहुड शोज़ हैं, तो फिर हमारी एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी सी शेयर्ड मेमोरी है उनको लेके। There is nothing that can be done about that. See now I actually don't remember the channel, but हमारे टीवी में एक तो चैनल आता था जहाँ पे कोरियन शोज़ आते थे, और उसी चैनल पे मेरी फैमिली ने Boys over Flowers और Descendants of the Sun देखा। सी, उसमें भी काफ़ी इंडियन शोज़ वाले प्लॉट एलिमेंट्स है। एक्चुअली मैं कहना चाहूँगा कि काफ़ी कोरियन शोज़ में इंडियन शोज़ वाले प्लॉट एलिमेंट्स है, बट I think या तो वहाँ पे प्रोडक्शन ज़्यादा है या तो उन्होंने इफेक्ट्स मास्टर कर रखे हैं, क्योंकि जहाँ यहाँ पे एक प्लॉट पॉइंट क्रिंज लगता है वहाँ पे वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और स्वीट बन जाता है। जैसे कि एक प्लॉट पॉइंट जो कि इंडियन सीरियल्स में बहुत पॉपुलर है वो है कि वो मर के वापस ज़िंदा आ जाता है। लाइक लिटरली सबको लग रहा होता है कि ओ वो तो मर गया, पर नहीं, वो मरा नहीं होता है और वो लास्ट में आ जाता है ज़िंदा होके। ये इस शो में भी है, पर ये शो थोड़ा टेस्टफुल है उस प्लॉट पॉइंट को लेके। और उसी के साथ मुझे याद है जब वेडिंग हुई थी मेन कैरेक्टर्स की I R L, जब वो हुआ था तो मुझे याद है कि इंटरनेट फट सा गया था, जैसे मेरे दीदी का सर भी फट गया था। लाइक वो लिटरली उनके वेडिंग डे पे हमारे घर पे डांस कर रही थी, और जब उनका डिवोर्स हुआ तो वो मेरे रूम में आके रो भी रही थी। So I think it's a very impactful and iconic show, so I will go in low S. Now अगर बाकी के शो वो है जो मेरी दीदी ने मुझे फोर्स करके दिखाए हैं, तो Crime Petrol एक ऐसा शो है जो कि मेरे पापा ने मेरे को और मेरी दीदी दोनों को फोर्सिबली दिखाया भी है और हमको फोर्सिबली देखने से रोका भी है। See, I have a hate-hate relationship with Crime Patrol. So first let me paint a scenario to you guys. Monday का दिन है, बच्चे स्कूल से घर आ रहे हैं। घर पे मुझे और मेरी दीदी को मिलते हैं घर पे पापा जो हमारे लिए लंच बनाते हैं। हम लंच खा रहे हैं, टीवी चल रहा है, टीवी पे पापा ने Crime Petrol लगा रखा है। Crime Petrol में आज सेक्सुअल अब्यूज़ वाला शो आ रहा है। तो फिर क्या लगता है नेक्स्ट मूव क्या होना चाहिए? ए, शो को चेंज किया जाए, या बी, दोनों बच्चों को घर से बाहर निकाल दो ताकि वो शो ना देख पाए। And guess what option my father chose? That's right, option B. मैं Crime Petrol की वजह से दोपहर को दो तीन बजे बाहर घूम रहा था। लाइक लिटरली Crime Petrol ने मुझे इतना टैन दिया है ना, मैं इसको स्ट्रेट अप ट्रोमैटिक में डालना चाहूँगा क्योंकि मैं बता भी नहीं सकता मेरी और मेरी दीदी ने कितनी गालियाँ दी थी इस शो को। And now moving on to the next show, it's Hatim. Alright, so I don't think many people would remember it, but I think तुमने कभी देखा ही होगा। Hatim की स्टोरी है कि एक विलन है जो एक लड़के को पत्थर बना देता है और Hatim the main character को सात महीनों में सात जवाबों के आंसर देने होते हैं और उससे धीरे धीरे करके जो लड़का है वो पत्थर से नॉर्मल ह्यूमन बनता जाता है। और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इस शो को हाई एस पर डालना चाहूँगा और मैं लिटरली क्या ही बोलूँ इस शो के बारे में। ये show Lord of the Rings है इंडिया का, ये शो इंडिया का विचर है। ये इतना एपिक और लेजेंडरी शो है और ये एक ब्लेसिंग और कर्स है कि ये बस 47 एपिसोड्स में एंड होता है। See, a part of me wants this show to be so much longer and gain the fame that it deserves, but मैं इंडियन टीवी शोज़ को जानता हूँ। अगर ये शो गलती से भी स्ट्रेच हो जाता ना तो फिर हम आज के टाइम पे Hatim की बेटी की सास का ड्रामा देख रहे होते। Like, I literally think it's one of the best show that got released in India ever. And although it released in 2003, I think its VFX are still really good. So yeah, I think you should give it a try sometimes. And so the next and the last series on this video is Ryuukendo, which is the cooler version of Power Rangers. I think एक स्पेशल जॉनरा बोलते हैं जापान में ऐसे पावर रेंजर्स, Ryuukendo जैसे शोज़ को जो रियल लाइफ में पावर यूज़ करता है, पर मुझे अभी याद नहीं आ रहा। बट I think मेरी लिस्ट में Ryuukendo वैसे जॉनरे वाले शोज़ को टॉप करता। Ryuukendo एक ऐसा शो है जिसने पहली बार मेरी एजी साइड को बाहर लाया। लाइक लिटरली जब भी हम बच्चे प्रिटेंड गेम खेलते थे, मतलब ऐसा फाइटिंग गेम जिसमें कोई हल्क प्रिटेंड कर रहा है, जिसमें कोई कैप्टन अमेरिका बन रखा है, जिसमें कोई पावर रेंजर बन रखा है, मैं हमेशा Ryuukendo चूज़ करता था। Like I would literally run around pretending to have a key in my hand and I had a blast. So yeah, this shows goes straight at high A, and I have obviously missed some shows in this list, but nah, I'll complete it later on.